सस्ता नसा का नाम आपने सुना ही होगा आजकल सौमी है जो इसे बहुत ही जोरो सोरो से जो यूज कर रहा है जिसके वैसे हमें अजीवो गरिब टैप के अपडेट देखने को मिल रहे हैं और यह है मेरे पास रेटमी का नोट 11 जिसके लिए यहाँ यहाँ पहले 13.0.1 का अपडेट जो रोल आउट कर दिया गया है और इसके बारे में आपको यहाँ पर इंफोर्मेशन देने वाला हूँ लेकिन यह स्टील अभी सभी को नहीं मिला होगा कारण क्या है वो मैं आपको बताऊंगा क्यों नहीं मिला है और अगर आपको मिला नहीं है तो भाई क्या कुछ आपको करना पड़ेगा वो साई जनकार यहाँ पे देने वाला हूँ तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं और आपसे एकी रिक्विष्ट रहेगा अगर आप कॉस्टर रोम यूज करना पसंद करते हैं अपने डिवाइस के लिए तो मेरा सेकेंड चैनल सस्क्राइब कर लेना ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलता रहे है इस 13.0.1 का मैंने भाई फर्स्ट फीचर का वीडियो बैटीर चार्जिंग टेस्ट का वीडियो और फाइनल रिव्यू यानि अपडेट करना चाहिए या नहीं वो दे दिया है लेकिन अपडेट रुख गया था बीच में और किसी को नहीं मिला था लेकिन फाइनली वन दे पहले या पब्लिक ग्रूप से रोल आउट कर दिया गया है सभी के लिए बट जैसा कि मैंने का कि भाई सस्ता नसा करके आज कल अपडेट दिये जा रहे हैं तो यहां पे करीब 3 से 5 डेच पहले रेटमी के नोट 11 यूजर्स के लिए ही 13.0.13 का अपडेट रोल आउट किया गया है वो भी इंडिया में क्योंकि यह जो अपडेट हैं हमारा Android 11 का ही है जिसमें सिक्योर्टी पैच सिर्फ अपडेट किया गया है जिसके वारे मैंने यहां पे डिटेल है जो सेयर किया है जो कि स्टिल Android 11 पे रन कर रहा है तो यह अपडेट करने को जैसे आपका बैटलक यह हो जाएगा कि आपके फोन का जो सिक्योर्टी है न वो सितंबर मन्त पे अपडेट हो जाएगा और जो रोल आउट किया गया था काफी टाइम पहले बीटा टेसर यूजर्स के लिए और फिर से वन डे पहले पाउलिक दिया गया सभी को इसका जो सिक्योर्टी पैच आपको देखनी को मिलता है वो है 7 मन्त का यानि यहाँ पे 2 मन्त ओल्ड सिक्योर्टी पैच है इस 13.0.1 का और आपने अपडेट करके अपने फोन को सिक्योर्टी पैच को अपडेट कर दिया 9 म को मिलेगा क्योंकि आपने अपने फोन का security patch अपडेट कर लिया है और यह 13.0.1 जो के android 12 वाला है यह तो भाई old security पे तो यह आपको मिलेगा तो आखिर कैसे मिलेगा तो यही कारण है स्वस्थे नसे क्या जिसके विजसे युजस वाई बहुत प्रॉलम फिस करते हैं कर सकते हो कैसे अपडेट करना है चली वह प्रोसेस देख लेते हैं सबसे पहले आपको अपने सेटिंग पर आ जाना है अबाउट फोन पर जाना है यहां पे आपको किलिक करना है अपडेटर पे मिय के इस लोगों पे 6-7 टाइप करना तब जाके आपका additional update features on हो जाएगा फ 30 से उपर चार्ज होना चाहिए उसके बाद आप असानी से अपडेट है जो कर पाऊगे लेकिन इस टील आपके अंदर दिखाते है के बीटा टेस्टिंग वाला एरर वगेरा तो मेबी आपको यह update करना परेगा पहले तब जाके next time आपको MIUI का यह 13.0.12 का update देखने को मिले है और जो fastboot roam होता है जिसे हम PC से flash करते हैं यह भी available हो गया है और fastboot जब ही आता है जब आपका recovery हो अपडेट है या जो OT अपडेट है वह stable public group से release हो जाता है जब तक यह beta phase में रहता है ना जब तक हमारा fastboot roam available नहीं होता लेकिन यहां पर दोनों available हो चुका है और यह public release भ जान मार्दी क्योंकि आप उन्हें तो update मिलेगा नहीं जब तक next 13.0.2 का update नहीं आथा वह भी latest security patch के साथ तो यह आजकर है जो नाटक चल रहे हैं तो आप कमेंड करके बताना कि भाई आप update कर लिये थे या फिर नहीं किये थे और नहीं किये थे आपके चांस है manual update करने का य भी के लिए और रही बात इसके features की कि इसमें क्या किया आखिर add किया गया है तो यहाँ पर आपका फोर्ट जीवल है ना तो blur आपका still नहीं देखनी को मिलता है और maybe 6 जीवल में भी blur add नहीं किया गया है camera अगर आप open करते हो तो camera का नया EY आपको देखनी को मिल जाता है जि option बाकिया दर phone में आते है ना वो देखनी को नहीं मिलते हैं और नहीं आपको कोई apps opening and closing का animation देखनी को मिलता है नहीं unlocking वगए रखा और इसके उपर मैंने dedicated detailed video आपके साथ share कर रखा है जो कि अगर आप जानना चाहते हो देखना चाहते हो ना तो मेरे note 11 के playlist में आ जाओ यह र काफ जड़ा improve किया गया है इसे आप चेक कर लेना अभी तक चेक नहीं किये हो तो और final conclusion update करना चाहिए है नहीं वह मैंने इसमें बता रखा है बट still मैं आपको बता दू भाई यह जो 13.0.1 का update है काफी perfect है काफी मज़ेदार है आपको ज्यादा निरासा नहीं होती सब जो कि add नहीं की गई है बट क्या ही कर सकते है लेकिन हाँ update करने लाइक है तो यह तीनों वीडियो का अगर आप देख लेते हो तो features, battery और आपको final decision भी मिल जाएगा लेकिन वहीं पर bad luck आपका आ जाता है कि आपने 13.0.1 अपडेट कर रखा है तो भाई आपके पास कोई भी तो आप भाई बताना कि आप सस्ते जस्ते की सिकार हो चुके हो या फिर नहीं हुए हो जैसे कि मैंने अपने take news में बताया था कि आपको 20 से update मिलना सुरू हो जाएगा Redmi के Note 11 के लिए, Poco M2 के लिए, Poco M2 Pro, Redmi Note 9 Pro, Pro Max के लिए तो पहली शुरुआत हमारे Note 11 से हो चुकी है बा समझ रहे हो ना क्या चल रहा है आज कल चोरो यार सब को अपने phone को बेचने में लगे पर है अपडेट के किसे फिकर है हम यह जो पागले वेट करते रहते हैं कि कब अपडेट मिलेगा कब अपडेट मिलेगा साब यह लोग तो भाई deal पर deal लेके आ रहे है जो phone का भी बैच बेचते हैं 20,000 का बेचते हैं 15,000 का जिन्होंने 20 में लिया है उनके तो बैंड बजी पर हमें इतना लॉस हो गया यह यह लोग करेंगे अपडेट को पर तो ध्यान है यह नहीं लोग को